Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही अमेजिंग ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिसका नाम है VN app. VN app का मतलब होता है ये एक वीडियो एडिटर ऐप है। इससे आप प्रोफेशनली वे में अपनी वीडियो में एडिटिंग कर सकते हैं और उसे एक प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं। तो इस VN app को कैसे यूज़ करना है और इसकी क्या-क्या फीचर हैं उसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी इस वीडियो में फुल डिटेल में देने वाला हूं और उम्मीद करता हूं इस वीडियो को देखने के बाद आपको VN के लिए किसी और वीडियो को देखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार आए हैं, तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। इसमें आप देख सकते हैं हमें सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है और यहाँ पे हमने अपने फ़ोन के अंदर VN application यहाँ पे लिखना है और इसे अपने फ़ोन के अंदर पहले नंबर पे आ गया, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको इसे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है तो यहाँ से मैं इस पर ओपन पे क्लिक करूँगा। तो आप जब इसे पहली बार ओपन करेंगे तो आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, वो अलाउ कर देना। उसके बाद आपके सामने ये इसकी होम स्क्रीन है, नीचे आप देख सकते हैं ये होम स्क्रीन है इसकी। यहाँ पे प्रोजेक्ट्स दिखाई दे, यहाँ पे स्टोरीज आएंगी। आप अपनी क्रिएट माई स्टोरी भी कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप प्लस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपनी स्टोरी का कोई टाइटल दे सकते हैं और इस तरीके से आप अपनी स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे कोई ट्रिप अपना यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे टेम्पलेट्स आ जाएंगे आपके। ये वर्क्स का हो गया आपका, ये सारे फंक्शंस हो गए। उसके बाद यहाँ पे ऊपर ही आपको ये ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये यूट्यूब में खुल जाते हैं। वापस आएंगे हम इसी ऐप पे। यहाँ पे टेम्पलेट्स हैं आपको, यहाँ फिल्टर हैं, म्यूज़िक, साउंड इफेक्ट्स, उसके बाद फॉन्ट्स। ये मैं आपको आगे बाद में डिटेल में बताऊंगा। पहले मैं सबसे पहले आपको यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में सेटिंग्स बता देता हूँ इसकी। इस वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सबसे पहले ऊपर सेटिंग दिख रही होगी, एक्सपोर्ट सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं एक्सपोर्ट ओरिजिनल, मतलब आपकी वीडियो जिस फॉर्मेट में है, जिस रेजोल्यूशन में है, जिस क्वालिटी में है, वो वैसे ही रहेगी अगर आप इसको ओके कर देंगे तो। या फिर आप इसको अनेबल ना करके आप इनमें से अपने अकॉर्डिंग उसकी वीडियो की क्वालिटी को सेट करें। यहाँ पे 1080 पिक्सल्स तक है रेजोल्यूशन, जो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। और एफ पी एस से ये फ्रेम रेट है इसका 30 पे है, 30 ही रखना होता है, ये बेस्ट रहता है। और बिट रेट भी आपको 8 के आसपास रखना होता है, तो ये भी इसमें ऑटोमेटिक डिफ़ॉल्ट सेट है ये सारी चीज़ें। तो आप इसको ऐसे ही रहने दें। उसके बाद यहाँ से क्रॉस पे क्लिक कर दें। यहाँ पे प्रेफरेंसेस है, इसमें फिल मोड है। फिल मोड में क्या होता है, ये डिफ़ॉल्ट फ़ोटो ड्यूरेशन और ट्रांजिशन का है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटो ड्यूरेशन आप सेट कर सकते हैं थ्री सेकेंड। बैक कर लेंगे, फिल स्टाइल को फिल ही रहने देना है, इसको आपको नहीं छेड़ना, बैक आ जाना है। उसके बाद प्रीव्यू परफॉर्मेंस है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप कंप्रेशन क्रिटिकल रिजोल्यूशन 540 पिक्सल है, इसको आपको यही रखना है। आप चाहें तो इसे यहाँ से चेंज कर सकते हैं, पर आपको यही रखना है इसमें, ठीक है, क्योंकि ये डिफ़ॉल्ट सेट है। उसके बाद कंप्रेशन क्रिटिकल फ्रेम रेट है इसमें 90 FPS, तो आपको इसको भी छेड़ना नहीं है, इसको भी एज it is रखना है आपको, डिफ़ॉल्ट सेटिंग है ये, इसको मत छेड़ना, इसको कोई ज़रूरत नहीं है हमें छेड़ने की। यहाँ पे प्रोजेक्ट ट्रैशेज है, फोर्थ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जितने भी प्रोजेक्ट आप बना के डिलीट करेंगे तो वो यहाँ पे आ जाएंगे आपके, यहाँ पे शो होंगे आपको। उसके बाद नीचे ब्लैक लिस्ट का ऑप्शन है, जो भी ब्लैक लिस्ट होंगे वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। उसके बाद इस एप्लीकेशन के बारे में है, रेट टर्म्स, यहाँ पे इसकी terms and condition, privacy policy, यहाँ पे टर्म्स हैं इसकी, ये आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। प्राइवेसी पॉलिसी है यहाँ पे, ठीक है। नीचे क्लियर कैचेज है, आप कैचेज को क्लियर कर लें, ऐसे क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे फीडबैक है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है इस एप्लीकेशन में तो ये उनकी ईमेल आईडी है, और टेलीग्राम पे भी इस पर क्लिक करके आप टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप अपनी इशू को लिख के यहाँ ऊपर आपको राइट कॉर्नर में सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है और आपकी प्रॉब्लम उनके पास चली जाएगी, ठीक है। यहाँ से बैक आ जाएंगे। यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस है, ये देख सकते हैं आप, काफ़ी सारी चीज़ें हैं लास्ट ऑप्शन में, तो आप कहीं भी उन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके बाद बैक आ जाना है। ये तो हो गई इसकी सेटिंग्स। उसके बाद ये ऊपर ही सेकंड ऑप्शन जो ये घंटी दिख रही है आपको नोटिफिकेशन का, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाएंगे इसमें जो भी नई नई चीज़ें ऐड होंगी। उसके बाद यहाँ पे आपको एक और आइकन दिखाई दे रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये वी एन कोड है, यहाँ से आप फ़ोटो चूज़ कर सकते हैं बेसिकली, ठीक है। तो इसका आपको इतना यूज़ नहीं करना, तो इसके बारे में आपको कोई जानने की इतनी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे काफ़ी सारे फंक्शंस दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे सबसे लास्ट में जो है वो है आपकी प्रोफाइल। यहाँ पे आप साइन इन कर सकते हैं या साइन अप कर सकते हैं, या चाहे तो बिना साइन इन करे भी आप इसमें अपना ही वीडियो को एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम सेलुलर डाटा यानी कि हमारा मोबाइल डाटा ही है, उस पर कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ से आप इसकी देखिए वीडियोस देख सकते हैं किस तरीके की बनती हैं इसमें, वो भी यहाँ पे शो हो जाती हैं। उसके बाद ये सेकंड वाला ऑप्शन है जो प्लस का, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप ये न्यू प्रोजेक्ट है, स्टोरी बना सकते हैं, टेम्पलेट चूज़ कर सकते हैं, ओवरले कर सकते हैं। तो जैसे मैं कोई नया प्रोजेक्ट यहाँ पे क्लिक करता हूँ और कोई एक वीडियो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैंने ये वाली वीडियो सिलेक्ट कर ली, इस तरीके से यहाँ पे खुल गई है। तो यहाँ पे मैं आपको इसकी सारी सेटिंग्स और फीचर्स के बारे में अब बताता हूँ। यहाँ पे ऊपर आपको दिख रहा होगा ये ओरिजिनल है, ओरिजिनल साइज़ है इसका। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं सोलह नौ, यहाँ पे अलग अलग साइजेस आपको दिए हुए हैं। तो जो यूट्यूब के लिए होता है वो आपका सिक्सटीन रेशियो नाइन होता है और जो इंस्टाग्राम रील के लिए होता है वो आपका नाइन रेशियो सिक्सटीन होता है। तो आप इस रेशियो में कर देंगे तो ये इंस्टाग्राम रील का आपका साइज़ बन गया। ठीक है, इसी तरीके से अलग अलग साइजेस यहाँ पे दे रखे हैं। तो आपको जोन सा जिस साइज़ में बनाना है वो आप यहाँ से चूज़ कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद नीचे आ जाते हैं हम। यहाँ पे आपको सबसे पहला टैप टू ऐड म्यूज़िक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे म्यूज़िक रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप यहाँ पे म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। जैसे म्यूज़िक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इनके डिफ़ॉल्ट म्यूज़िक काफ़ी सारे हैं। व्लॉग के ये देख सकते हैं, पॉप, डायनामिक, फ्रेश। तो आप चाहें तो इनमें से कोई भी म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं, या फिर आपके फ़ोन में माई म्यूज़िक, इसमें आपके फ़ोन में जो म्यूज़िक है आप उसमें से कोई भी म्यूज़िक यहाँ पे चूज़ करके इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है टैप टू ऐड सबटाइटल। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप टेक्स्ट पे जैसे ही जाएंगे तो टेक्स्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे आप वीडियो में कोई भी टाइटल लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे वीडियो टाइटल पे क्लिक किया मैंने तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं इसमें। ठीक है, यहाँ से इसको बोल्ड कर सकते हैं और कोई फ्रेम आपको लेना है वो ले सकते हैं आप। इस तरीके से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ए ए यहाँ पे आप फंट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे कलर कर सकते हैं, आपको रेड कलर चाहिए या वाइट कलर चाहिए, जोन सा कलर। यहाँ से टेक्स्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं ऊपर। यहाँ पे काफ़ी सारे स्टाइल दे रखे हैं, आप देख सकते हैं, ऐसे कलर दे रखे हैं। ठीक है, काफ़ी सारे यहाँ पे टेक्स्ट है, स्ट्रोक है, शेडो कर सकते हैं आप अपने हिसाब से, ब्लर कर सकते हैं इसको, यहाँ पे जितना ब्लर करना है आपको। और यहाँ पे बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं, ओपासिटी है। उसके बाद यहाँ पे अलाइन कर सकते हैं इसे, आपको यहाँ पे रखना है, बीच में रखना है या लास्ट में रखना है, लेफ्ट राइट। ठीक है, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। उसके बाद इसे कैंसिल कर दूंगा तो, और ये अगर इसको जैसे डिलीट करना है तो आप देख सकते हैं इस पर जस्ट क्लिक करना है और यहाँ से आपको यहाँ इसमें ऑप्शन दिखाई दे जाएंगे। तो यहाँ से आप इसे डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। इस पर ही क्लिक करके सबटाइटल टेम्पलेट है इसमें, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं काफ़ी सारे टेम्पलेट हैं। जैसे व्लॉग है तो इस तरीके से आ जाएगा, हॉलीडे है इस तरीके से। ठीक है, जोन सा आपको अच्छा लगे यहाँ सब टाइटल हैं, life is like a journey, time, mark, कुछ भी इसमें चाहें ऐड कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से बब्बल हैं, ये देखिए इस तरीके से इसमें काफ़ी कुछ ऐड कर सकते हैं आप, जो भी आपको लिखना हो इसमें एडिट कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। तो इस तरीके से ये है इसमें सबटाइटल का टेम्पलेट। उसके बाद आपको यहाँ पे इस पर क्रॉस कर देना है, ओके हो गया। उसके बाद इसमें जो नीचे आता है टैप टू ऐड स्टिकर, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप कोई वीडियो फ़ोटो अपने फ़ोन के अंदर से इसमें इंसर्ट कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। और ये स्टिकर है, स्टिकर अभी इसमें कोई नहीं है तो आप अभी यहाँ से इसका यूज़ नहीं कर सकते। उसके बाद यहाँ पे आपकी ये वीडियो आ रखी है, ये नीचे इसका साउंड का ऑप्शन है, अगर आप चाहें इसकी साउंड म्यूट करनी है तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक कर देना है और ये म्यूट हो जाएगी। उसके बाद इस वीडियो को डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। अगर आपको रिप्लेस करना है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोबारा क्लिक कर देंगे इसी के ऊपर। अब मैं आपको नीचे इसके टेम्पलेट दिखाता हूँ। जैसे ये टेम्पलेट है, यहाँ पे आपको टेम्पलेट शो हो जाएंगे। जिस टेम्पलेट में आप लेना चाहते हैं वो टेम्पलेट आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं काफ़ी सारे टेम्पलेट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे फ़िल्टर है, फ़िल्टर में आप इसमें कोई भी कलर इस तरीके से फिट कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे कलर हैं, आप देख सकते हैं, क्रिएट, फोक, मूड, बहुत सारे कलर यहाँ पे दे रखे हैं। ठीक है, इंटेंसिटी देख सकते हैं, यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये फ़िल्टर हो गए इसके। इसके बाद यहाँ पे एडजस्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे आप इसके एक्सपोजर को इस पर क्लिक करके एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, कॉन्ट्रास्ट है, ठीक है, इसको एडजस्ट कर सकते हैं ये इस तरीके से कम ज़्यादा। ऐसी ब्राइटनेस है, इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसी सेचुरेशन है, इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। वाइब्रेशन, टेम्परेचर, तो यहाँ से आपको जो भी इसमें एडिट करना हो यहाँ से कर सकते हैं। कैंसिल कर देंगे इसको। इसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है स्पीड का। यहाँ से आप इसकी स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हैं।
तो फ्रेंड
जैसे इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं, नीचे करेंगे तो स्पीड कम हो जाएगी, ऊपर करेंगे तो स्पीड तेज़ हो जाएगी। यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ से ये रेगुलर है, रेगुलर में आप इस तरीके से फास्ट कर सकते हैं, इस तरीके से स्लो कर सकते हैं, इस तरीके से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको कैंसिल कर दिया मैंने। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे स्प्लिट है, जैसे आपको यहाँ पे कहीं ब्रेक करना है तो आप वहाँ पे इसको वीडियो को लेके जाएंगे और यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं दो पार्ट में बन गई है अब ये इस तरीके से। और जैसे अगर आपको ट्रिम करना है तो ट्रिम पे क्लिक करेंगे और इस वीडियो में जिस जिस पार्ट को भी जिस पार्ट को भी आप ट्रिम करना चाहते हैं वो आप यहाँ से ट्रिम कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई हो।
यहाँ पे कैंसिल कर देंगे, इस तरीके से इसमें ट्रिम हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे एफएक्स का ऑप्शन है, एफएक्स में आप कोई भी इफेक्ट इसमें लगा सकते हैं। जैसे मैं अभी कैंसिल करता हूँ और यहाँ पे फर्स्ट वाले इसी में लगा के दिखाता हूँ एफएक्स। जैसे यहाँ पे ये वाला फंक्शन आप लगा सकते हैं, वाइट, कितने सारे इफेक्ट हैं यहाँ पे अलग अलग अच्छे अच्छे, ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं।
तो यहाँ पे जो सा आपको अच्छा लगे वो इफ़ेक्ट आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियोस के लिए। मैं आपको आने वाली वीडियोस में इंस्टाग्राम रील के लिए बना के भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप प्रोफेशनली एडिट कर सकते हैं इस इस VN app से। तो अभी मैं आज आपको इसकी केवल सारी फीचर्स के बारे में बता रहा हूँ। इसके बाद कैंसिल कर देंगे और यहाँ से आप ये देख सकते हैं ऊपर यहाँ पे अंडो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप अंडो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये डिलीट का ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन है, वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पे बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड का कलर, इमेज, यहाँ पे ब्लर भी कर सकते हैं, यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं, आपको जो सा रखना हो। यहाँ पे सॉलिड है, ग्रेडियंट है, ठीक है, वो सब कर सकते हैं इसमें। यहाँ पे आप क्रॉप कर सकते हैं, अपनी वीडियो को क्रॉप करना है वो मैंने आपको साइज़ ऊपर बता दिया है। इसके बाद यहाँ पे मिरर हो जाएगा इस तरीके से, यहाँ पे फ्लिप हो जाएगा ऊपर नीचे। यहाँ पे फ्रीज़ है कि मतलब आप किसी पार्ट को फ्रीज़ करना चाहते हैं, जैसे मैं इतने पार्ट को फ्रीज़ करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक फ्रीज़ हो जाएगा पार्ट, ठीक है। इस तरीके से बैक कर देंगे। ये रिवर्स है, रिवर्स पे क्लिक करेंगे तो आपकी सारी वीडियो रिवर्स हो जाएगी। जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो आपकी ये वीडियो पीछे से चलेगी। उसके बाद यहाँ पे जूम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जूम इफ़ेक्ट डाल सकते हैं इसमें। उसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड का ऑप्शन है, ये आपके इसकी ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी फीचर्स हैं इसकी जो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगी होंगी। ये सब है इसमें VN app में, इसके अलावा इसमें और कुछ भी नहीं है। और जब आपकी वीडियो बन जाए तो यहाँ पे एक्सपोर्ट पे ऊपर क्लिक कर देना है और ये मैंने आपको सेटिंग्स बताई रखी हैं, आपको सिर्फ इस पर डन पे क्लिक करना है और वो आपके फ़ोन के अंदर सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और आप सीख गए होंगे कि आप VN app को कैसे यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपने सीख लिया होगा कि आप VN app को कैसे यूज़ कर सकते हैं, उसकी क्या-क्या फीचर्स हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.